नमस्कार दोस्तों, Indian Penal Code के लेक्चर नंबर 15 में आप सभी का स्वागत है। आज के लेक्चर में हम लोग private defence का जो टॉपिक है उसे डिटेल में डिस्कस करेंगे। वैसे तो ये जो टॉपिक है इसे काफ़ी डीप माना जाता है और इसके ऊपर तीन वीडियोस बनाना उचित रहेगा, लेकिन आपका जो एग्ज़ाम है वो अभी नज़दीक है और इसीलिए हम लोग एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से स्टडी करेंगे और इस टॉपिक के ऊपर दो वीडियोस अभी अपलोड करेंगे और जब आपका एग्ज़ाम हो जाएगा तब इस टॉपिक को और ज़्यादा डिटेल में, यानी बचे हुए सेक्शंस को डिटेल में स्टडी करेंगे आफ्टर your exams. आज के लेक्चर में हम लोग सेक्शन नंबर 96, सेक्शन नंबर 97 और section number 98 of the Indian Penal Code detail में स्टडी करेंगे। सेक्शन नंबर 96 कहता है things done in a private defence. Section number 97 कहता है right of private defence of the body and of the property. Section number 98 कहता है right of a private defence against the act of a person of unsound mind etcetera. सबसे पहले हम लोग समझते हैं बेयर एक्ट में क्या लिखा है। Section number 96, things done in a private defence. Nothing is an offence which is done in the exercise of the right of private defence. Private defence को हम लोग आसान भाषा में कहते हैं सेल्फ डिफेंस, यानी खुद को दूसरे के एक्ट से बचाना। मान लीजिए आपको कोई कान के नीचे मारने की कोशिश कर रहा है तो आपका जो बेसिक इंस्टिंक्ट है वो ये रहेगा कि उसके हाथ को बीच में ही रोक दे। ये ह्यूमन नेचर है, ह्यूमन इंस्टिंक्ट है और Indian Penal Code भी इसे रिकॉग्नाइज करता है। और Indian Penal Code का सेक्शन नंबर 96 ये कहता है कि अपने आप को डिफेंड करने के लिए अगर कोई भी एक्ट किया जाए तो उसे Indian Penal Code ऑफेंस नहीं मानेगा। अभी हम लोग सेक्शन नंबर 97 की तरफ नजर डालते हैं, right of a private defence of body and property. सबसे पहले हम लोग बेयर एक्ट का जो वर्डिंग है उसकी तरफ नजर डालते हैं। Every person has a right subject to the restrictions contained in section 99। Section 99 में हमें ये डायरेक्शन दी गई है कि पब्लिक सर्वेंट के द्वारा जो एक्ट है उसे हम लोग किस तरह से रीजनेबली डिफेंड कर सकते हैं। सेक्शन 99 सबसे पहले तो ये कहता है कि अगर पब्लिक सर्वेंट अपनी अथॉरिटी का गलत इस्तेमाल नहीं करता तो हमें private defence करने का कोई भी अधिकार नहीं है, हमें उसे कोऑपरेट करना चाहिए। लेकिन अगर पब्लिक सर्वेंट अपनी अथॉरिटी का गलत इस्तेमाल करेगा तो हमें Indian Penal Code का सेक्शन नंबर 99 ये अथॉरिटी देता है कि अपने आप को रीजनेबली डिफेंड करो और उस पर्टिकुलर एक्ट को सेक्शन नंबर 99 private defence का हवाला देते हुए कोई भी ऑफेंस नहीं मानेगा।
So every person has a right subject to the restrictions contained in section 99 to defend his own body, यानी अपने आप को डिफेंड करने का, and the body of any other person, या फिर किसी और पर्सन को डिफेंड करने का अधिकार देता है against any offence affecting the human body. Indian Penal Code का chapter number 16 offences against human body को डिफाइन करता है। For example culpable homicide, murder, assault, battery, इसके बाद में हर्ट, ग्रीवियस हर्ट और बाकी सारे ऑफेंसेस है, इनको डिफाइन करता है। तो हमारे ऊपर अगर कोई कल्पेबल होमिसाइड का या फिर मर्डर का या फिर अटेम्प्ट टू मर्डर का कोशिश करता है तो Indian Penal Code हमें रीजनेबली डिफेंड करने का अधिकार देता है और अपने आप को रीजनेबली डिफेंड करते वक्त या फिर किसी और पर्सन को रीजनेबली डिफेंड करते वक्त अगर हमें, हमसे कोई ऑफेंस हो भी जाए तो भी Indian Penal Code उसे ऑफेंस नहीं मानेगा। ये कहता है सेक्शन नंबर 97 का पहला हिस्सा। दूसरा हिस्सा कहता है against the property whether movable or immovable of himself or any other person against any act which is an offence falling under the definition of theft, robbery, mischief or criminal trespass, or which is an attempt to commit theft, robbery, mischief or criminal trespass. Section number 97 ने ऑफेंसेस अगेंस्ट प्रॉपर्टी मेनली चार तरीकों में डिवाइड किया है, यानी अगर आपकी प्रॉपर्टी को या फिर किसी और की प्रॉपर्टी को चोरी होने का खतरा है, रॉबरी करने का या फिर डकैती होने का खतरा है, या फिर किसी और द्वारा क्रिमिनल ट्रेसपास या फिर मिसचीफ किया जा रहा है, तो अपनी प्रॉपर्टी को रीजनेबली डिफेंड करने का अधिकार आपको Indian Penal Code देता है। और उस प्रॉपर्टी को रीजनेबली डिफेंड करते वक्त अगर कोई ऑफेंस हो भी जाता है तो उसे Indian Penal Code ऑफेंस नहीं मानेगा because of right to private defence. For example, मान लीजिए आपका एक बंगला है और आपके बंगले में आपने एक कंपाउंड बनाया, तो कंपाउंड को डिफेंड करने के लिए आप कील ठोक सकते हैं या फिर कांच लगा सकते हैं, और अगर कोई चोर उसे चढ़ के आ रहा है और कील से या फिर कांच से उसका हाथ छिल भी गया, तो नॉर्मल सर्कमस्टेंसेस में उसकी बॉडी को, बॉडी को डैमेज तो हुआ है, तो अगर आपने कील से या फिर कांच से उसके ऊपर वार किया होता तो Indian Penal Code उसे हर्ट या फिर ग्रीवियस हर्ट मानता, लेकिन अपनी बॉडी को या फिर प्रॉपर्टी को डिफेंड करते वक्त और रीजनेबली डिफेंड करते वक्त आपसे वो ऑफेंस हुआ है, और इसीलिए उस पर्टिकुलर एक्ट को यानी अपने कंपाउंड में कील ठोकने को या फिर कांच ठोकने को Indian Penal Code एक राइट टू private defence के द्वारा दिया, किया गया एक रीजनेबल एक्ट मानता है, और चोर को अगर कोई डैमेज हो भी जाए तो आपके खिलाफ वो केस नहीं कर सकता। ये उसका एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग हो गया। अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं।
एक्सप्लेनेशन सबसे पहले मैंने अपने ओन वर्ड्स में लिखा है सेक्शन नंबर 96 और सेक्शन नंबर 97 का। सेक्शन नंबर 96 तो बेसिकली सेल्फ एक्सप्लेनेटरी ऑफेंस है, सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है। हम लोग सेक्शन नंबर 97 का एक्सप्लेनेशन देखते हैं। There are two types of offences against the humans in general nature. Offences against the body, chapter 16 of the Indian Penal Code. Chapter 16 में ऑफेंसेस अगेंस्ट बॉडी कुछ इस प्रकार से दिए हैं: culpable homicide, murder, attempt to murder, hurt, grievous hurt, assault etcetera. इसी के साथ साथ आपको offences against outraging the modesty of woman यानी 354 of the Indian Penal Code, ये ऑफेंसेस भी आपको ऑफेंसेस अगेंस्ट बॉडी में नजर आएँगे। तो अपने आप को या फिर किसी और पर्सन को इन पर्टिकुलर ऑफेंसेस से रीजनेबली डिफेंड करने का अधिकार हमें सेक्शन नंबर 97 देता है। Every person has a right to reasonably defend himself or any other person against any of those offences or their attempt. यानी अगर आपको कोई लगता है कि सामने वाला इंसान मुझे इन पर्टिकुलर ऑफेंसेस में से कोई एक्ट कमिट करने का अटेम्प्ट कर रहा है, तो आपको Indian Penal Code यह भी अधिकार देता है कि उसका जो अटेम्प्ट है उसे रीजनेबली डिफ्यूज कर दो। यानी फॉर एग्जांपल आपके ऊपर किसी ने बंदूक तानी है तो this is aggravation, और कभी भी वो इंसान आपका मर्डर कर, कर सकता है या फिर आपकी हत्या कर सकता है। तो Indian Penal Code आपको यह अधिकार देता है कि रीजनेबली डिफेंड करने के लिए उसके ऊपर हाँ, मतलब लाठी से प्रहार करो जिससे उसके हाथ की जो गन है वो नीचे गिर जाए और आपको थोड़ा बहुत लेवरेज मिले। लेकिन अपने आप को रीजनेबली डिफेंड करना, इसका मतलब ये नहीं कि सामने वाले को मारना और ये कहना कि मैं सेल्फ डिफेंस के लिए मार रहा था। इसके बाद में सेक्शन नंबर 97 का दूसरा हिस्सा, there are offences against the property in the chapter 17 of the Indian Penal Code. Every person has a right to reasonably defend himself or any other person against those offences or their attempt. Chapter number 17 में ऑफेंसेस अगेंस्ट प्रॉपर्टी कई तरीके के आपको बताए हैं, लेकिन ये जो बेयर एक्ट है इसमें सेक्शन नंबर 97 आपको सिर्फ चार तरीके के ऑफेंस बताता है: theft, robbery, mischief, criminal trespass और there attempt. यानी इन चार तरीकों के ऑफेंस या फिर उनका अटेम्प्ट करने की कोशिश करना, यानी उनको अटेम्प्ट करने के लिए अगर कोई एक्ट करता है और आपको ये पता चलता है कि ये, ये इंसान इन चारों में से कोई एक्ट कमिट करने जा रहा है, तो अपनी प्रॉपर्टी को या फिर किसी और की प्रॉपर्टी को बचाने के लिए आप रीजनेबल स्टेप्स ले सकते हैं। ये आपको सेक्शन नंबर 97 बताता है।
अभी हम लोग सेक्शन नंबर 98 डिस्कस करते हैं। Right of private defence against the act of a person of unsound mind etcetera. When an act which would otherwise be a certain offence is not that offence by reason of youth, the want of maturity of understanding, the unsoundness of mind, or the intoxication of the person doing that act, or by reason of any misconception on the part of that person, every person has a same right of private defense against that act which he would have if the act were that offense. इसका मतलब है अगर किसी ऐसे इंसान द्वारा अनजाने में ऑफेंस कमिट हो जाता है, किसी ऐसे इंसान द्वारा जिसे यहाँ पर दिया है अनसाउंडनेस ऑफ माइंड, यानी अगर कोई अनसाउंड माइंड का इंसान है जिसे हम लोग पागल कहते हैं, अगर किसी पागल द्वारा या फिर यूथ या फिर इमेच्योर यानी जिसे हम लोग जुवेनाइल ऑफेंडर्स कहते हैं, यानी 18 साल से कम उम्र वाले इंसान द्वारा या फिर 7 साल से कम उम्र वाले इंसान द्वारा अगर कोई ऑफेंस कमिट हो जाता है तो Indian Penal Code उन पर्टिकुलर एक्ट्स को ऑफेंस तो नहीं मानेगा, लेकिन अपने आप को डिफेंड करने के लिए आप लोगों को यह अधिकार देगा कि उन ऑफ, उन एक्ट्स को आप रीजनेबली डिफेंड कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई 14 साल का इंसान अगर आपके सामने बंदूक लेकर खड़ा है तो अपने आप को आप उसी तरीके से डिफेंड कर सकते हैं जैसे मैंने आपको 97 में बताया था कि अगर कोई इंसान आपके सामने बंदूक लेकर खड़ा है तो आप उसे काठी से मार सकते हो या फिर लाठी से मार सकते हो अपने आप को रीजनेबली डिफेंड करने के लिए। बेशक अगर आपने किसी इंसान को लाठी से मारा होता और अगर वो निहत्था होता तो आपके एक्ट को Indian Penal Code द्वारा ऑफेंस माना जाता। लेकिन अगर आपके सामने कोई जुवेनाइल ऑफेंडर भी खड़ा है, यानी अगर एक 18 साल से कम उम्र का लड़का आपके सामने बंदूक तान कर खड़ा है, तो Indian Penal Code उसके एक्ट को ऑफेंस तो नहीं मानेगा, लेकिन आपको रीजनेबली खुद को डिफेंड करने का अधिकार जरूर देगा। यहां पर इलस्ट्रेशन दिया है, Z under the influence of madness attempts to kill A. Z is guilty of no offense, but A has the same right of private defense which he would have if Z were the sane person. यहाँ पर हम लोग दूसरा इलस्ट्रेशन देखते हैं। A enters by night a house which he is legally entitled to enter. Z, in good faith, taking A for a housebreaker, attacks A. Here Z by attacking A under this misconception commits no offense, but A has the same right of private defense against Z which he would have if the Z were not acting under that misconception. For example, A नाम के इंसान का एक घर है जो नेटिव प्लेस में उसके सिचुएटेड है और Z नाम का एक इंसान उस घर का केयर टेकर है। A नाम का इंसान जिसका वो घर है वो कई सालों बाद उस घर में आ रहा है रात के समय में, और Z जो उस घर का केयर टेकर है उसे लगता है कोई चोर घुस रहा है और हमारे घर को लूटने की कोशिश कर रहा है, और उस कंसेप्शन के चलते जेड ने ए को डंडी से मारना चालू कर दिया। अब यहाँ पर जेड नाम का जो केयर टेकर है वो गुड फेथ में काम कर रहा है तो Indian Penal Code के हिसाब से जेड ने कोई ऑफेंस कमिट नहीं किया है, लेकिन साथ ही साथ Indian Penal Code ए को भी अपने आप को रीजनेबली डिफेंड करने का अधिकार देता है और उस रीजनेबल डिफेंस के चलते ए जेड को पुश कर सकता है, उसकी डंडी खींच खींच कर उसे फेंक सकता है और डिस्पोज ऑफ कर सकता है और अपने आप को समझा सकता है। Explanation: if an offence is committed under the influence of youth and immaturity under the age of 7, 7 to 16 और 16 to 17 year of age. यहाँ पर यूथ और इमेच्योरिटी के द्वारा किए गए ऑफेंसेस के तीन प्रकार होते हैं। Under the age of 7, यहाँ पर जनरल एक्सेप्शन कहता है nothing is an offence which is committed by the person who is under age of 7। यानी एज 7 के नीचे अगर कोई इंसान है उसके द्वारा कोई भी एक्ट किया जाए, भले वो ऑफेंस ही क्यों ना हो, Indian Penal Code उसे ऑफेंस नहीं मानेगा। अगर 7 से 16 के बीच में अगर किसी ने किया तो उसे जुवेनाइल ऑफेंडर माना जाएगा, और 16 से 17 के बीच में अगर किसी इंसान ने कोई ऑफेंस कमिट कर दिया तो उसे जुवेनाइल डिलिंक्वेंट कहा जाएगा। जुवेनाइल डिलिंक्वेंट क्या होता है, जुवेनाइल ऑफेंडर क्या होता है, इसे आप क्रिमिनोलॉजी में डिटेल में स्टडी करेंगे, लेकिन उसके बारे में हम लोग आज के लेक्चर में बात नहीं करेंगे। इसके बाद में इंसेनिटी यानी पागलपन, इंटॉक्सिकेशन ड्यू टू अल्कोहल और अदर थिंग्स, यानी ड्रग्स के नशे में या फिर दारू के नशे में अगर आप इंटॉक्सिकेटेड है और आपसे कोई एक्ट कमिट हो जाए। फॉर एग्जाम्पल सलमान खान द्वारा की गया, की गई ड्रंक एंड ड्राइव, जिसे ड्राइवर चला रहा था, ऑफ कोर्स इसे ऑफेंस नहीं माना जाएगा। इसके बाद में ग्रेव एंड सडन प्रोवोकेशन, अगर कोई इंसान आपको भड़का रहा है और उस भड़कावे के चलते आपसे ग्रेव एंड सडन प्रोवोकेशन के द्वारा अगर कोई ऑफेंस कमिट हो जाता है तो उसे भी ऑफेंस नहीं माना जाएगा। इसके साथ में अबेटमेंट, अबेटमेंट को भी हम लोग कह सकते हैं किसी और इंसान के द्वारा उकसाए जाना। तो हमारे उस पर्टिकुलर एक्ट को Indian Penal Code ऑफेंस तो नहीं मानेगा, लेकिन अपने आप को उन एक्ट से रीजनेबली डिफेंड करने का अधिकार जरूर देगा। आशा करता हूं आपको सेक्शन नंबर 98, सेक्शन नंबर 97 और सेक्शन नंबर 96 समझ में आए होंगे। Thank you so much. Please like, share and subscribe to my channel.